Welcome to my channel Keep Learning और आज के इस वीडियो में हम लोग काइनमेटिक चेंग के बारे में पड़ेगे काइनमेटिक चेंग बिसिकली काइनमेटिक पेयर का एक ऐसा अरेजमेंट होता है जिसमें की लास्ट लिक और फस्ट लिक एक गुसरे से कनेक्टे होती है इसको example से मास्त है जिस अरेजमेंट भी देखे चार लिक हैं इसके एक लिक लिक वन फस्स लिक ये ये इए सि और ये फिर्ड और ये फस रिक नहीं ये प्रीटिक नहीं होगा कि लास्त लिक तो campe मैटिक चेंग की के समय होगा in the kinematic chain, the last link is connected to the first link and having constrained and successfully constrained motion. यानि कानेमेटिक चैन के लिए दो कर्डिशन हैं, पहली तो लास लिंक फस्स लिंक से कॉंटेक्ट में हो और उनके बीच में जो मोशन हो वह एक डेफिने डेरेक्शन हो, डेफिने डेरेक्शन का मतलब या तो वह खुद से हो, या गुस्टेंट अश्टेंट करना पड़े, तो इस तरीके की चेन को कानेमेटिक चैन केते हैं, इसको दूसरे तरीके से हैं भी समाह सकते हैं कि कानेमेटिक चेन के के से में Relative Motion के साथ साथ हर एक Link तैन लिंक कीजिति दो qui को form करेगा, या दो पयर इसको consider करेंगे तो यह भी दो बेर फॉर्म करेंगी तो इसको इस तरीके से या तो समझ लिए कि last link, first link से contact में रहो और उनके पीच में relative motion और definite direction में हो या दूसरे के तरीके से इसको समझना चाहिए तो हर एक link other links के साथ में दो बेर फॉर्म करेंगी तो इस तरीके के अरेजमे unlock chain है कैसी chain है उसके लिए एक दो rule दिये हुए है उन formula के cutting अगर वो condition satisfy हो रही है तो वह हमारी kinematic chain होगी अदरवाइस वो lock या understood chain होगी तो उसको समझने के लिए हमारे पास formula होता है L equal to 2P minus 4 एक formula तो यह है L equal to 2P minus 4 गा दूसरा formula हमारा आता है जो condition को satisfy करने के लिए होता है वो यानि कोई भी arrangement आपका है वो अगर इन दोनों condition को satisfy कर रहा है तो वो आपका kinematic chain होगा अगरवाइस वो kinematic chain नहीं होगा देखे इस formula से हम लोग चेट करते हैं कि कौन सा structure हमारा kinematic chain होगा या नहीं जैसे पहली पहली कंडिशन आती है मालेजिए क्येक structure आपको दियो यह दिया होगा है ठीक है A B C अब इसमें number of links कितनी है यह link 1 होगे is link to early अगर जो second condition में ने बदाए थी कि हर एक लिंक दो पर reform कर रही हो देखे वह यह तो यहां पर पर रस एक यह यह का मतलब दो लिंक एक उसरे के contact में आब अब अगर इसमें पहली condition लगाते है तो एल का मतलब होता है number of links यानि कड़ियों की संख्या P होता है number of pair यूगल की संख्या J होता है number of joint कितने जोड़ हैं उसमें तो पहली कडिशन के हम लगाएंगे तो इसमें कितनी लिंक हैं तीन लिंक तो LHS में आया तीन उसके बाद 2 into P P का मदला pair तो प्यां कितने हो गएंगे एक, दो, तीन तो 2 into 3 minus 4 तो यहां से condition क्या आई 3 और यहां आया 6 minus 4 यानि LHS is greater than RHS तो यहां से एक ही condition बनी LHS is greater than RHS अब इसके बाद अगली condition क्या थी इसकी दूख्री condition क्या रही है J equal to 3 by 2 L minus 2 J equal to 3 by 2 L minus 2 अब यहां का number of joint कितने है तो एक यह point है एक यह point है और एक यह point है तो यह होगी अग 3 is equal to 3 by 2 into link कितनी है link 3 है minus 2 तो यहां से क्या है 3 और यह कितना हो जाएगा 4.5 4.5 minus 2 2.5 2.5 अभी भी क्या है LHS is better than RHS तो जब कभी भी LHS, RHS से ज़्यादा होगा यानि यह हमारी इन दोनों condition को follow नहीं कर रहा है और LHS, RHS ने इस तरीके की कड़ी को हम लोग बोलते है लोग्ड चेंड, इसको बोलते हैं बंद कड़ी अगर कभी भी इस तरीकी की condition satisfy हो रही है यानि यह condition तो satisfy नहीं हो जाती है तो तो हमारा बन जाता है के काइम वेठी चेंड लेकिन अगर यह condition नहीं satisfied हो रही है और LHS, RHS से बड़ा आ रहा है दोनों condition में तो उस condition में हमारी chain कैसी हो जाएगी लॉग chain हो जाएगी अब दूसरा example देखते हैं यानि इस condition में हमारा जो definite direction में motion है वो possible नहीं है दूसरी condition हमें दूसरा example लेते हैं जिसमें चार फोर बार chain लेते हैं यानि चार कढ़िया लेते हैं ये इस बड़ा है ये चार इसमें ये लिंक हो गई लिंक 1 लिंक 2 लिंक 3 एंड लिंक 4 अब फिरसे हम इन कडिशन को सैटिस्फाई कराते हैं तो L इक्वाल टू 2P-4 L का मतलर नमर ओफ लिं कडियों की संख्या तो कितनी कडिया है 1 2 3 4 तो LHS में कितना हो गया है 2P-4 तो 2 into pair कितने जोगे 1 2 3 4 into 4 minus 4 4 is equals to 2 x 8 minus 4 या 4 is equal to 4 यानि यहां condition के आमनी LHS is equals to left hand side, right hand side तो नमर अपर यानि पहली condition क्या हो गई satisfy हो गई आप दूसरी condition चेक करेंगे दूसरी condition क्या है J is equal to 3 by 2 L minus 2 तो number of joint कितने है 1 2 3 4 तो यह 4 joint होगा इदर is equal to 3 by 2 into link कितनी है 1 2 3 4 तो number of link 4 और minus 2 यानि 4 is equal to 2 2 is a 4 6 minus 2 4 यह condition की देखे satisfy होगी यानि यहां पर भी क्या है LHS is equal to RHS यानि यह condition यह हमारी कौन सी chain हो जाएगी Kinematic chain with 1 degree of freedom degree of freedom का मतलब होता है कि हमारा जो भी motion है वो एक कितनी direction में move कर सकता है तो यहां पर 1 degree of freedom लिखा है 1 degree of freedom का त्या मतलब हुआ कि माली जी इस link को अगर हम हलका सा कहीं पर भी rotate करते हैं माली जी इस link को इदर shift किया तो इस link के motion से link 3 और link 2 इन दोनों के motion एक definite direction में हो जाएगी चाहे तो इदर लिए अगर हम इस link को fix कर दें Link 1 को अगर हमने fix कर दिया यह link हमारी fix हो गए तो अभी इस link को fix करने के बाद इस link और link 2 और link 3 का जो भी motion है वो link 4 के motion से definite direction में होगा यह constraint motion होगा इस लिए इसको क्या मुला 1 degree of freedom जिक तो यह kinematic chain की condition हो गए अब एक और example लें ते पहला example लिया था LHS पहली condition यह थी तो उस case में हमारी chain कैसी थी लॉक चैन थी दूसरी कंडिशन जो हमने काइनमेटिक चैन के लिए लिखी होगा कि LHS is equal to RHS उस case में हमारी क्या होगई काइनमेटिक चैन होगई अब तीसरा ही केस देखतें link 1 link 2 link 3 link 4 link 5 अब यहां देखे 5 अब इस condition को देखते हैं कि यहां से क्या condition निकलती है इस condition में पहला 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 क्या था यहां पर हमारा यह L equal to 2P minus 4 तो L का मतलब number of link कितनी है 5 और RHS में कहा है 2 into pair कितने है 1 2 3 4 5 5 तो 2 into 5 minus 4 यानि 6 यानि 5 और यह इधर 6 यानि रूफे condition थी J equal to 3 by 2 L minus 2 तो joint कितने है यांबर 1 2 3 4 5 तो 5 joint होगा है is equal to 3 by 2 into number of link कितनी है 5 5 minus 2 यहां से आप चिक करेंगे तो क्या आएगा आप 2.5 और 1 degree of freedom और तीसरी करडिशन में क्या आता है कि जब RHS LHS से बढ़ा है तो इस तरीके की chain को बोलते है Unconstrained chain या अनिरुद्ध करी तो यह इस तरीके से हम काइनमेटिक chain को classify कर सकते हैं define कर सकते हैं कि हमारे motion के according हमारी chain कैसी होती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस चैनल को subscribe कर सकते हैं like कर सकते हैं share कर सकते हैं thank you